Hello friend, welcome to the channel Solution. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं basic life process of the human body. यहाँ पे मैं आपको दो तरीके से एक्सप्लेन करूंगा आज के टॉपिक को। पहला, आपके व्हाइट बोर्ड सेक्शन में तो हमने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, यहाँ पे आप पावर पॉइंट में एक टेबुलर फॉर्म में देख रहे हैं, और इसी वीडियो के लास्ट में ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं ना, different different process of life के अंतर्गत Metabolism, डिफरेंशिएशन, Responsiveness, Movement और ग्रोथ, इनको मैं थ्री डी डायमेंशनल वे में आपको एक्सप्लेन करूंगा कि बेसिकली ये कैसे पार्ट प्ले करते हैं अपने बॉडी के फंक्शन को मेंटेन करने के। शुरुआत करते हैं अपने लाइफ प्रोसेस को एक्सप्लेन करने से। लाइफ प्रोसेस का क्या मतलब होता है? जब से हम जन्म लेते हैं, या यूँ कहूँ कि जब से जन्म लेने से पहले भी जब हमारा डेवलपमेंट होता है, स्टार्टिंग फ्रॉम एम्ब्रियोलॉजी, जैसे हमने आपसे एक्सप्लेन किया है, एम्ब्रियो से लेकर के मैच्योर इनफ होने और मैच्योर इनफ से होकर के आखिरी में डेथ होने तक हमारे बॉडी के हर एक पार्ट, हर एक organ, हर एक टिश्यू, या यूँ कहूँ कि हर एक सिस्टम अच्छे से काम करता रहता है। उस अच्छे से काम करने के पीछे कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो बैकग्राउंड में चल रही होती हैं, जो कि हमको जनरली दिखता नहीं, तो वो कहलाता है लाइफ प्रोसेस, यानी कि ऐसा प्रोसेस जो लाइफ को चला रहा होता है वो लाइफ प्रोसेस कहलाता है। इनमें कौन-कौन से हैं? इनमें है पहला आपका Metabolism. ये Metabolism क्या होता है? Metabolism बेसिकली एक ऐसा बायोकेमिकल प्रोसेस है जो कि हमारे मेटाबॉलिक साइट्स में होते हैं, और मेनली मेटाबॉलिक साइट के रूप में अपने बोल सकते हैं कि liver, हालांकि और भी हैं लेकिन मेन है हमारा liver. यहाँ पे जो भी कंस्टिट्यूएंट हम यूज़ करते हैं या कोई भी मेडिसिन आगे आप जब यूज़ करोगे फार्माकोलॉजी में पढ़ने के बाद, तो ये Metabolism उसको यूज़ करने लायक फॉर्म में कन्वर्ट करती है। इनिशियली ये पहले ऐसे फॉर्म में होता है जो कि हमारी बॉडी के द्वारा ऐसा यूज़ नहीं किया जा सकता। एग्जाम्पल की बात करता हूँ, आपने शादी का लड्डू देखा है, कितना बड़ा हुआ होता है, काफ़ी बड़ा बड़ा साइज में होता है। क्या इसे आप एक ही बार में खा सकते हैं? आपका जवाब होगा बिल्कुल भी नहीं। तो इसे आप क्या करते हो, पहले छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ते हैं, फिर उसको हम खाते हैं। वो भी टुकड़े जब मुंह में पहुंचते हैं तो उसको भी आप चबा चबा के छोटे टुकड़े करते हो। सो Metabolism को हम ऐसे समझ सकते हैं कि depending on the need and requirement of our body, यहाँ पे हम कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल का सिंपल मॉलिक्यूल में कन्वर्जन करते हैं, और जब ये सिंपल मॉलिक्यूल टूट जाता है, बॉडी के पास पहुंच जाता है, तो फिर हम उसको वापस से जोड़ करके एक बड़े मॉलिक्यूल में बनाते हैं ताकि वो हमारी बॉडी की किसी फंक्शन को पूरा कर सके। यानी कि Metabolism is a set of chemical reaction. पूरे पॉइंट को ध्यान दीजिएगा, काफी सिंपल तरीके से एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करूंगा। Metabolism is a set of chemical process, that means एक स्टेप नहीं है, सेट है मतलब एक से ज्यादा है। It's a chemical reaction, और ये हो रहा, हो कहां रहा है? बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म में, यानी कि आपकी बॉडी मेरे बॉडी में। That is why it is biochemical reaction that take place mainly in the liver. और भी जगह होते हैं, लेकिन याद रखिए liver एक मेन मेटाबॉलिक साइट है। इससे क्या होगा, हमारी जो लाइफ है नॉर्मल चलती रहेगी। Metabolism के दो टाइप हैं, पहला है आपका Catabolism और दूसरा है आपका Anabolism. सबसे पहले देख लेते हैं Catabolism. Catabolism को याद रखने का एक ट्रिक बता रहा हूं, पहले आप डेफिनेशन देख लीजिए इसका, फिर ट्रिक्स याद करिएगा। Catabolism क्या है? It's a breakdown, इस वर्ड पे एम्फेसाइज करिए, it's a breakdown of complex chemical into a simpler component that can be easily utilize our body.
For use used for optimum growth and development. Example की बात करें तो ये जो प्रोटीन है वो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, ये अपने सिंपल मॉलिक्यूल यानी कि amino acid में टूटता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, क्या क्या चीज़ आपको याद रखनी है, सिंपल सा टिप्स याद रखिएगा, कॉन्सेप्ट क्लियर। ये है ब्रेक डाउन। अब इसको कैसे याद रखें, क्योंकि बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं Catabolism में और Anabolism में। ये जो Catabolism में तीसरा वर्ड है टी, इस पर ध्यान दीजिए। अगर मैं इसको ऐसे लिखूं, ये लिखा मैंने लाइन और ये टी किया तो ये टी हुआ ना, मतलब इसको मैं काट रहा हूँ, एक लाइन को दूसरे लाइन से काट रहा हूँ। सो ये मेरे पास एक कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, इसको मैं काट रहा हूँ तो ये कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल इंडिविजुअल कैसे मॉलिक्यूल में टूट रहा है, स्मॉल स्मॉल मॉलिक्यूल में टूट रहा है ना। तो यहाँ पे हमारा जो Catabolism हुआ वो तोड़ना हुआ बड़े मॉलिक्यूल का छोटे मॉलिक्यूल में। हम कभी भी अपने डाइट में दूध, मांस, मछली, हालांकि मैं वेजिटेरियन हूँ पर ये तो बोलना पड़ेगा, इस तरह की चीज़ों का यूज़ करते हैं तो जो प्रोटीन के काफ़ी रिच सोर्स हैं, सोयाबीन बड़ी वगैरह, चने वगैरह, तो ये प्रोटीन आकर के आपकी बॉडी में टूटते हैं amino acid में, फिर ये आगे जाकर के Anabolism के प्रोसेस के थ्रू वापस से प्रोटीन में कन्वर्ट हो जाएंगे। सो Catabolism समझा आपने। अब Anabolism उसका उल्टा है। तो जब Catabolism में ब्रेक डाउन है तो Anabolism में क्या होगा, it's a combination, it's a anabolism means catabolism का उल्टा यहाँ पे होगा आपका कॉम्बिनेशन। याद रखिएगा, एक याद रखें तो दूसरा ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा। सो यहाँ पे combination of smaller component to build a complex chemical substance, combination of amino acid जो टूटा था पहले, combination of amino acid again to make a new types of protein. तो ये आपको समझ में आ गया। ये टिप्स याद रखिए, काट देना फॉर कट, ये कैट, काट, कट, कैट, ऐसा बार बार आप बोलेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा। कट मतलब तोड़ना छोटे छोटे पार्ट में। नेक्स्ट है हमारा Movement. Movement क्या होता है? क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि जब कभी भी हम एक जगह पे बैठे होते हैं और अगर हमारी बॉडी में Movement को सपोर्ट करने वाला सिस्टम ना हो, जो कि हमने पहले भी वीडियो में देखा हुआ है, हमारे बोन ना हो, कार्टिलेज ना हो, जॉइंट्स ना हो, तो फिर कैसे हो पाएगा Movement? सो Movement हमारे लाइफ का एक बेसिक प्रोसेस है, तभी तो हम एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं। So it represent the motion either whole body, organ और even a single cell. Motion होना चाहिए क्योंकि हमारी बॉडी बनी है सेल से। तो ये जो मोशन है, अगर आप रिवर्स गियर में जाओगे तो ये मोशन आपकी बॉडी का हो सकता है, या तो organ का हो सकता है, या तो एक सिंपल से सेल का भी हो सकता है। आप खुद एक मूव करते हो अपने घर से कॉलेज, कॉलेज से घर, तो आपकी बॉडी मूव करी। आपका organ मूव करता है किसी किसी पर्टिकुलर जगह पे, और आपके जो सेल हैं वो भी मूव करते हैं। organ मूव कर रहा है, that means not एक one place to another place, it's expandation. और सिंगल सेल की बात करो तो हमारा जो आरबीसी है, WBC वो तो मूव करते ही करते रहते हैं। तो यहाँ पे Movement हो गया। एग्जाम्पल की बात करते हो तो देखिए, एनी इंजरी और इन्फेक्शन, अगर ये कोई व्यक्ति है, सपोज ये कोई व्यक्ति है, बढ़िया अच्छा खासा है, तो इसके हाथ वाले हिस्से में यहाँ पे कोई इंजरी लग जाती है, ठीक है, यहाँ पे इंजरी हो गई तो क्या हो, आगे देखिए, any injury of in or infection stimulate the WBC to move that particular part from the blood vessels to repair or heal the particular injured part. तो यहाँ से इसकी जो बॉडी के पार्ट के ब्लड है WBC है वो इस जगह से मूव करके इस जगह पे पहुंचेगी ताकि इसको हम हील कर सकें। आगे आने वाले समय में जब आप फार्माकोलॉजी पढ़ोगे और आप प्रिंसिपल ऑफ इन्फ्लामेशन रिपेयर का पढ़ेंगे तो वहाँ पे हमारे WBC का Movement होता है एक्स्ट्रावेसेशन के थ्रू। तो यहाँ से सबसे पहले तो इंटेग्रिन सेलेक्टिन के थ्रू आएंगे और यहाँ से मूव करके वो उस पर्टिकुलर पार्ट में पहुँचता है जहाँ पे इन्फेक्शन है। तो इसको ठीक करने के लिए movement of WBC is very very essential और इसको हम समझ सकते हैं आपके इसी Movement के प्रोसेस के थ्रू। अगर WBC का Movement नहीं होगा तो वहाँ पे फाइटिंग कैसी होगी? WBC वहाँ पे जाएगा, फाइट करेगा, माइक्रोऑर्गेनिज्म को या भी सब्सटेंस को इनहिबिट करेगा और उससे जो हमारा पार्ट है इंजर्ड वाला पार्ट वो हील हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा Movement. अगला है आपका responsiveness. What is the meaning of responsiveness? भैया आप बैठे हो, आप बैठे हो एकदम ध्यान से किसी चीज़ को देख रहे हो और सामने वाला कोई कुछ आपसे पूछा जा रहा है, बात करे जा रहा है, बट आपका ध्यान पूरा किसी और जगह है, तो आप उसको क्या बोल रहे हो? आप रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हो। सामने वाला बोलेगा you are not responding to me, आप मेरे को रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हो। सो Responsiveness मतलब होता है एक्शन के रिस्पॉन्स में कोई रिएक्शन कॉज करना, वो Responsiveness है। Responsiveness मतलब क्या है? अगर आपके बॉडी में गर्मी लग रही है तो आपकी बॉडी उस गर्मी को रिस्पॉन्स करेगी, पसीना निकाल करके ठंडा करने की कोशिश करेगा। अगर आपकी बॉडी में जो खाना खाए हो उसको डाइजेस्ट करना है तो उसके रिस्पॉन्स में एसिड का सिक्रेशन स्टार्ट करेगा। कोई स्टिमुलस एंटर चला गया तो कफिंग के फॉर्म में बॉडी से बाहर निकालने की कोशिश करेगा, टस्क को बाहर निकालने की कोशिश करेगा। सो ये बॉडी का किसी भी सब्सटेंस के रिस्पॉन्स में रिस्पॉन्स करना, ये Responsiveness कहलाता है। So it is the ability of the body to detect और respond to any of the changes और stimulus, it is either internal और एक्सटर्नल environment. जैसे अगर आपकी बॉडी में कुछ चेंजेस होते हैं, सपोज ब्लड प्रेशर बढ़ता है तो आपकी बॉडी का जो होम्योस्टेसिस सिस्टम है वो आपको मेंटेन करने की कोशिश करेगा, वो इंटरनल लेवल पे हो गया। और वैसे ही अगर बाहर में करो तो मैं आपको स्वेटिंग का एग्जांपल दिया था। सो यहाँ पे दो चीज़ें याद रखिए, डिटेक्ट करना ये चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और डिटेक्ट के साथ साथ उसको रिस्पॉन्ड करना, ये हमारे Responsiveness के अंदर आ जाता है। एग्जाम्पल की बात करो तो endocrine cell in pancreas detect the elevated blood sugar level in blood and start secreting insulin to neutralize और balance the sugar level in blood. इसका क्या मतलब है? ये मेरा ब्लड वेसल्स है, ठीक है, इस ब्लड वेसल में ब्लड मूव कर रहा है, ब्लड मूव कर रहा है, और आपने डाइट लिया, इस डाइट में आपने शुगर का लेवल, ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा लिया था, तो अब ग्लूकोज का लेवल यहाँ पे ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये ग्लूकोज के लेवल को सेंस करेगा हमारा pancreas और वहाँ से सिक्रीट करेगा इसके लिए इंसुलिन। तो यहाँ पे डिटेक्ट कर रहा है कि आपके ब्लड में शुगर का लेवल ज़्यादा है, डिटेक्ट करने के बाद सिक्रेशन करना स्टार्ट किया इंसुलिन का। ये इंसुलिन जाकर के ब्लड ग्लूकोज को कम करेगा via utilization of glucose with the help of cell uptake. तो यहाँ पे वो क्या किया, रिस्पॉन्स किया, रिस्पॉन्स करने के बाद उसको क्योर किया। आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट है हमारा ग्रोथ। ग्रोथ का मतलब होता है multiplication in terms of cell number, और अगर आप बात करोगे साइज में तो सेल के साइज के रेस्पेक्ट में बात करेंगे तो यहाँ पे हाइपरट्रॉफी और हाइपरप्लासिया दोनों आ जाते हैं, और ये हमारे सिलेबस से पहले था फार्माकोलॉजी में, हटा दिया गया एडॉप्टेशन ऑफ सेल को। चलिए देखते हैं क्या है। It is characterized by the increase in the body size और आइदर इन नंबर, इसको हम लोग बोल सकते हैं हाइपरट्रॉफी। हाइपरट्रॉफी मतलब होता है सेल के साइज का बड़ा हो जाना, ये वर्ड याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट काम आ सकता है। और हाइपरप्लासिया, इसका मतलब है सेल के नंबर में, संख्या में वृद्धि हो जाना। जैसे ये एक सेल है, ठीक, ये एक सेल आगे जाकर के दो सेल बना रहा है, तो एक का दो हुआ तो ये नंबर में इंक्रीज हुए, तो यह हमारा हाइपरप्लासिया हो गया। और हाइपरट्रॉफी की बात करो तो ये हमारा सेल है, साइज है, ये किसी कारण से सेल के साइज में इनलार्जमेंट हो जाता है, तो ये हमारा हाइपरट्रॉफी कहलाएगा। यूट्रस जो है डिलीवरी के समय हाइपरट्रॉफी में चला जाता है। ब्लड के सेल जो है, जब कभी भी हम ऊपर की ओर चढ़ते हैं, क्लाइमेटिक कंडीशन के अगेंस्ट चढ़ते हैं, तो वहाँ पे हाइपरप्लासिया करके नंबर ऑफ ब्लड वेसल्स के, ब्लड वेसल्स के सेल्स को बढ़ा देते हैं। तो ये दोनों चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। फिर हम बात करते हैं डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन का क्या मतलब है? अब ये बताओ, ये गोला और ये गोला क्या अंतर है, आप बता पाए दोनों में अंतर? अब यहाँ पे देखिएगा, मैं आपके यहाँ पे कलर को चेंज करता हूँ। ये गोला था और ये गोला है हरा कलर का। अब आप डिफ्रेंशिएट कर पाए? अब इन दोनों में क्या डिफ्रेंशिएशन हो गया, ये तो आराम से आप बता सकते हैं। So differentiation means ability to differentiate, दो चीज़ों में अंतर कर पाना, दो से अधिक चीज़ों में अंतर कर पाना, या पहले कैसा था अब कैसा है, इन दोनों के बीच में अंतर लगा पाना, ये डिफ्रेंशिएशन कहलाता है। जैसे भैया तू तो बड़ा शरीफ था, अब आप चोरी चोरी करने लग गया तो आप चेंज हो गए। यार वो तो बहुत गधा था, अब होशियार हो गया, तो पहले क्या था और अब क्या है, चेंजेस हो गए ना, डिफ्रेंशिएशन। यहाँ पे समझिए, this is one of the characteristics of the cell by which it develops from an unspecialized state to a specialized state. जहां पे एक सेल ऐसा कैरेक्टरिस्टिक शो करता है जहां पे वो पहले अनस्पेशलाइज्ड था, मतलब कोई स्पेशल फंक्शन नहीं था, नॉर्मल सा काम था। उस नॉर्मल से काम से एक स्पेशल काम को करने के लिए स्पेशलाइज्ड स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है with different forms and function. अलग अलग फॉर्म में चेंज हो जाएगा, अलग अलग फंक्शन करेगा। And and then its unspecialized ancestor cell, जबकि उसका जो पहला पूर्वज सेल होगा वो उसी जगह पे होगा, मूव नहीं कर पाएगा या अपने फॉर्म में चेंज नहीं करेगा। कहने का मतलब ये है कि ज़रूरत के हिसाब से हमारे जो सेल हैं वो अपने नॉर्मल से फंक्शन में, अनस्पेशलाइज्ड फंक्शन में चेंजेस करेंगे और एक स्पेशल टास्क को परफॉर्म करने लगेंगे। तो इस तरीके से वो अपने पूर्वजों से बिल्कुल अलग हो गया। ये कहलाता है आपका डिफरेंशिएशन। एग्जाम्पल देखिए, समझ में आ जाएगा। एग्जाम्पल कहता है रेड बोन मैरो, जो हमारे बॉडी में रेड बोन मैरो है वो एक स्पेशलाइज्ड सेल और अनस्पेशलाइज्ड सेल दोनों कंटेन करता है। तो unspecialized ancestor cell that differentiate to form RBC and different types of WBC. तो ये जो हमारे सेल हैं, जो एंसेस्टर सेल थे अनस्पेशलाइज्ड, उनसे हमारे स्पेशल सेल को डिफरेंस करेगा जो अलग अलग तरीके के WBC को बनाते हैं। That's called differentiation. इसके बाद है हमारा reproduction. This is another important cycle of human life as well as animal life. यहाँ पे हम अपने जनरेशन को, अपने स्पीसीज को कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे सेल डिवीजन बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट प्ले करता है। सेल डिवीजन होगा तो सेल की संख्या में नए सेल की बनेगी, एक पेरेंट सेल से डॉटर सेल में बनेगा। So this include cell division and formation of new cell. और ये जो नया सेल है वो किस लिए जरूरी है? ग्रोथ के लिए।
रिपेयर के लिए। ग्रोथ और रिपेयर मतलब भैया एक छोटा बच्चा रहता है, वो छोटा सा है अभी, वो ग्रोथ करके बड़ा बन जाएगा, तो यहाँ पे ग्रोथ हो गया। और अगर किसी पर्टिकुलर में चोट लगी है तो उसको रिपेयर करके ठीक करेगा तो वो रिपेयर हो गया। वहाँ भी सेल की जरूरत पड़ेगी ना, आपको कहीं चोट लगा होगा तो वो गड्ढा हो गया होगा, घाव बन गया होगा, वो बाद में रिपेयर होता है कि नहीं होता है। सो वो वहाँ पे सेल का रिप्रोडक्शन है, वहाँ पे सेल रिपेयर कर रहे हैं। और प्रोडक्शन ऑफ न्यू इंडिविजुअल, भैया ऑब्वियसली रिप्रोडक्शन साइकिल पूरा होगा तो एक नए जीव की उत्पत्ति होगी जो नया अपने आप में एंटाइटी होगा, बिल्कुल अलग। एक माता और एक पिता अपनी अपनी पहचान है, उनसे होने वाले संतान बिल्कुल अलग इंडिविजुअल होगा। तो यहाँ पे यही बता रहा है कि रिप्रोडक्शन होता क्या है। एग्जाम्पल की बात करते हैं, epithelial cell undergo cell division. Epithelial cell cell division की ओर जाता है थ्रू आउट द लाइफ, पूरी लाइफ उसके सेल डिवीजन पे जाता रहता है for the growth and repair of different types of cell, उनको हटा देगा और उनको डेड सेल को रिमूव करने का काम करेगा। तो ये कंटिन्यू चलता रहता है। वैसे ही लीवर के जो सेल हैं वो उनमें बहुत ज़्यादा मल्टीप्लिकेशन होने की प्रॉपर्टी है, जबकि नर्व सेल में ऐसा प्रॉपर्टी नहीं होता है। तो ये कुछ Basic Life Process थे। अब आपको मैं समझाने वाला हूँ इनको एकदम सिंपल तरीके से, Responsiveness के तरीके से। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं वो तो एक सिंपल सा इमेज है, थोड़ी देर बाद मैं इसको मिनिमाइज कर दूंगा तो आप इनको Movement देख पाओगे। जो हमारा Metabolism था उसका मेन साइट है हमारा liver. ये फूड को क्या क्या करता है, Catabolism और Anabolism, मतलब कॉम्प्लेक्स को छोटे छोटे पार्टिकल में सिंप्लेक्स फॉर्म में करेगा वो आपका Catabolism, इनको वापस से जोड़ेगा वो आपका Anabolism. दूसरा है डिफरेंशिएशन, जो आरबीसी के बनने और डिफरेंशिएशन ऑफ WBC के लिए रिस्पॉन्सिबल है आपके रेड ब्लड बोन मैरो में, तो यहाँ पे आरबीसी का काम करेगा। ग्रोथ हो रहा है मतलब सेल मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, और यहाँ पे सेल मल्टीप्लिकेशन हो रहा है मतलब सेल रिस्पॉन्सिबल है। Responsiveness की बात करते हैं तो टच का एहसास का एहसास होता है हमको हमारे इंटीग्यूमेंट्री सिस्टम से, स्किन के थ्रू, और Movement होता है हमारे बोन और बोन के साथ जॉइंट, जॉइंट के साथ कार्टिलेज, इनकी सहायता से। सो ये हमने पॉइंट्स को देखा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ एक जनरल तरीके से, ताकि हम आने वाले समय में इसी तरीके से और वीडियोस मैं आपके लेकर के आ सकूँ। तो वो क्या है, मैं करता हूँ मिनिमाइज। यहाँ पे देखिए ये हमारे पहला सेल है Metabolism का। यहाँ पे हमने क्लिक किया और यहाँ पे liver की आप थ्री डी डायरेक्शन देखोगे, ये liver है कुछ इस तरीके से। Liver को आप चाहो तो यहाँ से रोटेट कर सकते हो, आप liver के अलग अलग एंगल को देख सकते हो। और मैं आपको जब पढ़ाऊंगा इंडिविजुअल सिस्टम, बॉडी के पार्ट, तो ऐसे ही डायग्राम की मदद लेंगे। वैसे ही हमारा ये डिफरेंशिएशन के लिए आरबीसी है, तो यहाँ पे देखिए आरबीसी का भी कैसा दिखता है। आरबीसी के पूरे शेप को आप थ्री डायमेंशनल वे में घुमा करके देख सकते हो कि आरबीसी दिखता कैसा है। ये आपके डिस्क शेप में दिख रहे हैं। जनरली हम लोग बुक में एक ही एक ही एंगल पे देखते हैं, ये देखिए आपको थ्री डी एंगल पे मैं दिखा रहा हूँ। तो ये हमारे आरबीसी हो गए। वैसे ही सेल को भी आप इसी तरीके से देखते हो सिंगल डायमेंशन में, ये सेल इस तरीके से दिखता है। आपको ऐसा दिखेगा ना, ये ऐसा देखिए, ये एक पूरा आपको थ्री डायमेंशनल वे में दिखा रहा है। ये पूरा सेल है और सेल के अंदर जो सेल के ऑर्गेनल्स हैं, माइटोकॉन्ड्रिया जो आपको पूरा दिख रहा है, rough endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum, Golgi body, यहाँ पे न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस, सब कुछ आपको लगभग लगभग एक रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रही है। तो हम आगे जाके इस चीज़ को और अच्छे से देखेंगे।
वैसा ही हमारा एक Responsiveness के लिए सेल है, स्किन है। हमको स्किन कुछ इस तरीके से दिखती है ऊपर से, अगर आप देखोगे तो इस तरीके से। हम इसके अंदर को देखना चाहते हैं तो ये देखिए, ये स्किन का डायग्राम बनाने का तो आएगा भी आपको। तो ये हमारे स्किन का डायग्राम है, नीचे आपके मसल्स के लेयर हैं, बीच में आपके different types of blood vessel हैं इंक्लूडिंग प्योर ब्लड और इम्प्योर ब्लड। तो ये हमारे रिस्पॉन्स करने के ऑर्गन हो गए, Responsiveness को दिखाने वाले स्किन हो गए। और यहाँ पे देखिए ये हमारे Movement के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, ये हमारे पैर हैं, इसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ बोन है, इसमें बोन के बीच में ये देखिए जहाँ पे मेरा कर्सर दिख रहा है आपको, ये जॉइंट्स है, फिर अलग-अलग ये नीचे वाले पाव है, वहाँ पे Movement होगा। तो ये हमने अलग-अलग चीज़ों को ध्यान से देखा, समझा, और आने वाले समय में आपको इसी का और थ्री डी डायमेंशन एक्सप्लेन करते जाएंगे जब हम सिस्टम के बारे में बात करेंगे। इन सब के notes, screenshot, online MCQs, offline MCQs अगर आप सब कुछ चाहते हैं तो हमारा ऐप है Solution Pharmacy का, वो डाउनलोड कर लीजिएगा प्ले स्टोर से या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से। उसके बाद स्टोर टैब में जाकर के solution best ever all in one का कोड सेलेक्ट करें, वहाँ पे आप चेक करते जाइए पीडीएफ नोट्स, ऑनलाइन एमसीक्यूज, वहाँ पे आपको HAP का मिल जाएगा। So friend, that's all for the day. Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।